Hello dear students and welcome to Magnet Brains. मेरा नाम है ऋषभ सिंह परिहार और मैं डील कर रहा हूं NCERT exemplar class 10th chemistry के साथ। हमने अभी अभी कार्बन एंड इट्स कंपाउंड्स के पूरे पावर पैक्ड वीडियोस के साथ उस चैप्टर को कंप्लीट किया है, अपने नॉलेज को उस पर अप्लाई किया है और अपने आप को परफेक्ट बना लिया है कार्बन एंड इट्स कंपाउंड्स में। अब हम शुरू करने वाले हैं Periodic Classification of Elements, जो कि class 10th chemistry का लास्ट चैप्टर है और यह चैप्टर डील करता है पीरियोडिक टेबल की बनने की कहानी के साथ। कितने साइंटिस्ट रहे हैं, उनने क्या-क्या योगदान दिया है, किस तरीके से स्टेप बाय स्टेप आज जो पीरियोडिक टेबल हमारे सामने हमें दिखती है वो बनी है। Magnet Brains आपको एनसीईआरटी, सीबीएसई किंडरगार्टन से 12th class, state boards, NTSE, olympiad, ये सारी चीजें इंग्लिश और हिंदी मीडियम में अवेलेबल कराता है, वो भी 100% फ्री। Magnet Brains के कुछ वीडियोस देखने के बाद आपको कोई भी सब्सक्रिप्शन चार्ज या कोई भी फीस को पे नहीं करना पड़ता है। आप ए से जेड तक सारे वीडियोस को फ्री में देख सकते हैं क्वालिटी टीचर्स और क्वालिटी कंटेंट के साथ। तो चलिए शुरू करते हैं हम हमारा periodic classification of elements. Periodic classification, इसका मतलब क्या होता है? सबसे पहले पीरियोडिक क्लासिफिकेशन का मतलब होता है कि जब हम एलिमेंट्स को एक स्पेसिफिक पैटर्न में उनकी प्रॉपर्टीज को ध्यान में रखते हुए अरेंज करते हैं और हमें एक प्रॉपर इंटरवल, एक स्पेसिफिक इंटरवल के बाद उन प्रॉपर्टीज का रिपीटिशन देखने के लिए मिलता है, उसे पीरियोडिक क्लासिफिकेशन बोला जाता है। चलिए ध्यान देते हैं हम अपने कि कितने एलिमेंट्स हमारे पास हैं। हमारे पास अगर हम बात करें तो इन टोटल 118 एलिमेंट्स हैं जो अभी पीरियोडिक टेबल में एग्जिस्ट करते हैं। इन 118 एलिमेंट्स में से 94 ऐसे एलिमेंट्स हैं जो नेचुरली अकरिंग हैं और बाकी ऐसे हैं जो सिंथेटिकली लैब्स में प्रिपेयर किए गए हैं। नेचुरली अकरिंग मतलब जो नेचर में हमें एलिमेंट्स मिलते हैं वो 94 हैं। अब इन, अ, 118 में फिर हमारे पास मेटल्स हैं, नॉन मेटल्स हैं और मेटलॉइड्स हैं। अगर हम बात करें मेटल्स, नॉन मेटल्स, मेटलॉइड्स की, तो एक रफ फिगर अगर हम लें सो 118 में से अराउंड 93 टू 95 जो है वो मेटल्स हैं। इसके अलावा करीब करीब 7 हमारे पास मेटलॉइड्स हैं और बचे हुए 15 से 18 हमारे पास नॉन मेटल्स हैं। और ये प्रॉपर्टी जो ये नंबर है ये थोड़ा बहुत वेरी करता है, इसलिए मैंने डैश डाल के या ऑब्लिक डाल के बताया हुआ है। ऐसा क्यों? क्योंकि कुछ एलिमेंट्स के ऊपर अभी भी स्टडी और रिसर्च चल रही है और हम उनके फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज को स्टडी करने में लगे हुए हैं। कुछ को करने में तो हम सक्सेसफुल हुए हैं पर उन्हें पूरा नहीं कर पाए, और कुछ को स्टडी करने में हम अभी तक सक्सेसफुल नहीं हो पाए हैं। तो धीरे-धीरे जैसे-जैसे स्टडी आती हो, आगे बढ़ती जाएगी हम उन्हें और स्टडी करेंगे। ये नंबर भी बहुत जल्द आने वाले फ्यूचर में क्लियर हो जाएगा। आगे साइंटिस्ट ने बहुत ज्यादा इंफॉर्मेशन को गैदर किया, डिफरेंट एलिमेंट्स के बारे में अलग-अलग इंफॉर्मेशन को गैदर करते गए, करते गए, करते गए। ठीक है, अब इतनी इंफॉर्मेशन हो गई कि साइंटिस्ट को इसकी स्टडी करने में दिक्कत होने लगी। हमने ये सोचा, साइंटिस्ट ने ये सोचा कि क्यों ना कुछ ऐसा तरीका निकाला जाए जिससे इनकी स्टडी को करना आसान हो जाए। अब आप ही सोचिए कि जैसे धीरे-धीरे इतने एलिमेंट्स बढ़ते जाएंगे, एक-एक की प्रॉपर्टी को याद करना कितना मुश्किल हो जाएगा। आप 118 एलिमेंट्स की इंडिविजुअल प्रॉपर्टी तो पढ़ नहीं सकते, बट अगर हम उनको ग्रुप में पढ़ेंगे तो ग्रुप में पढ़ना आसान होगा। जैसे कि अगर हम बात करें तो इसका सबसे अच्छा एग्जांपल होता है जो हम लोग सॉर्टिंग मटेरियल्स देखते हैं ना, ये एलिमेंट्स हैं, कंपाउंड्स हैं, मिक्सचर्स हैं। तो बेसिकली हम ये तो देख सकते हैं ना कि इन चीजों को हमने एलिमेंट्स में ग्रुप कर दिया है, इन चीजों को कंपाउंड्स में कर दिया है और इन चीजों को मिक्सचर्स में ग्रुप कर दिया है। तो अब मिक्सचर की जो प्रॉपर्टी होगी वो सब फॉलो कर रहे होंगे, जो कंपाउंड की प्रॉपर्टी होगी वो सब फॉलो कर रहे होंगे, जो एलिमेंट्स की प्रॉपर्टी होगी वो सब फॉलो कर रहे होंगे। तो इस ग्रुपिंग से थोड़ा सा बेनिफिट हो जाता है हमें, हमें आसानी हो जाती है स्टडी करने में। तो हमारा सेकंड पॉइंट बोलता है scientist gathered more and more information about the properties of these elements. They found it difficult to organise all that was known about the elements. और उन्हें बहुत मुश्किल आ रही थी चीजों को ऑर्गेनाइज करने में, एलिमेंट्स के बारे में इतनी इंफॉर्मेशन हो गई थी। Next, they started looking for some pattern in their properties. और फिर धीरे-धीरे साइंटिस्ट किसी पैटर्न की तलाश में चले गए। वो ये ढूंढने लगे कि कहां कुछ ऐसा पैटर्न मिल जाए जिससे हमें ये एलिमेंट इस एलिमेंट के सिमिलर हो या डिसिमिलर हो या प्रॉपर्टीज में कुछ ऊंच नीच होती दिख रही हो, जिससे हम इनको एक ऑर्डर में अरेंज कर पाए। ये खोजने में साइंटिस्ट लग गए। Scientists made several attempts to classify elements according to their properties. और साइंटिस्ट ने बहुत कोशिशें की इन एलिमेंट्स को प्रॉपर्टीज के अकॉर्डिंग अरेंज करने की and obtain an orderly arrangement out of chaos. जो इतना केओस हो गया था, इतना एक, uh, सिस्टम, मतलब कुछ भी सिस्टम में नहीं था, everything was out of order. उस टाइम में इतने आउट ऑफ ऑर्डर से धीरे-धीरे चीजों को इन ऑर्डर लाने की कोशिश की गई। The earliest attempt to classify the elements resulted in grouping the known elements as metals and non-metals. और जो सबसे पहली कोशिश की गई एलिमेंट्स को ग्रुप करने की, अरेंज करने की, वो थी मेटल्स एंड नॉन मेटल्स में। बट सारे मेटल्स को आप एक कैटेगरी में डाल दोगे, बट उन मेटल्स में भी बहुत वेरिएशन होता है। ऐसे ही अगर आप सारे नॉन मेटल्स को एक कैटेगरी में डाल दोगे तो उन नॉन मेटल्स में भी बहुत वेरिएशन होता है। और फिर तीसरी कैटेगरी कहां गई हमारी, मेटलॉइड्स की। वो मेटलॉइड्स की कैटेगरी भी तो कहीं डालनी पड़ेगी। ये दिक्कतें आने लगी इस सिस्टम के साथ। You can not just simply arrange the elements in metals, non metals and metalloids. Why? क्योंकि मेटल्स के कैटेगरीज में भी हमें वेरिएशंस देखने के लिए मिलते हैं, डिफरेंसेस मिलते हैं। ऐसे ही नॉन मेटल्स में भी डिफरेंसेस मिलते हैं और मेटलॉइड्स में भी हमें कुछ वेरिएशंस और डिफरेंसेस मिलते हैं। और मेटलॉइड्स को तो यहां इंक्लूड ही नहीं किया है, वो भी एक दिक्कत है। तो इस सिस्टम को तो हमने रिजेक्ट कर दिया। हमने कहने का मतलब है उस टाइम के साइंटिस्ट ने इसे रिजेक्ट कर दिया, इसीलिए कि ये सिस्टम जो था वह एप्ट नहीं समझा गया था, सही नहीं समझा गया था। चलिए आगे बढ़ते हैं।
इन 1817, 1870 में जे डब्ल्यू डॉबरीनर, जे डब्ल्यू डॉबरीनर नाम के एक साइंटिस्ट ने एक सिस्टम दिया। वो सिस्टम था उस टाइम पे जो एलिमेंट्स नोन हैं, जो एलिमेंट्स हमें मिल गए हैं, उनको तीन तीन के सेट में अरेंज करना। फॉर एग्जाम्पल, अभी एक बहुत बेसिक एग्जाम्पल दे रहा हूं, बाद में सेट पे आऊंगा। ए, बी और सी, इस तरीके से एलिमेंट को हमने तीन के सेट में, तीन के सेट में अरेंज कर दिया और इसको हमने नाम दिया ट्रायड। ट्रायड का मतलब क्या होता है? तीन एलिमेंट्स का सेट। सो ट्रायड नाम हमने उसे दिया। अब ये इसका मतलब क्या था इन ट्रायड्स का, कि जो पहला एलिमेंट है और जो तीसरा एलिमेंट है, अगर आप इसके मास का सम करोगे, अगर आप इन दोनों के मास का सम करोगे और उसका एवरेज निकालोगे, मतलब डिवाइडेड बाय टू, अगर आप उसका एवरेज निकालोगे so the answer would be रफली equal to the mass of B. समझे कि ए और सी के मैंने मासेस को टोटल किया जो एटॉमिक मासेस थे। एटॉमिक मास का रूल लेके यहां पे कोशिश की गई थी अरेंज करने की कि जो पहला और तीसरा एलिमेंट है उनके एटॉमिक मासेस को अगर आप सम कर देते हो और उसको एवरेज निकाल देते हो, मतलब डिवाइडेड बाय टू, तो इसका जो आंसर आएगा that would be रफली equal to the mass of second element. Okay, so ये सिस्टम दिया किसने? डॉबरीनर ने। और डॉबरीनर ने तीन तीन के सेट बनाए थे, तो इसलिए इसका नाम पड़ गया dobereiners triad. dobereiners triad, ये इसका नाम पड़ गया। अब डॉबरीनर जो था उसने कोशिश तो बहुत की तीन चार पांच सेट बनाने की, बट वो जितने भी सेट थे वो फ्लॉप हो गए और सिर्फ ये तीन ही सेट थे जो काम करे। बाकी जो हेवियर एलिमेंट्स थे, बाद में जो हेवियर एलिमेंट्स आए, जो भारी था जिनका मास, ऐसे हल, हल्के हैं वो, बट मास बाकियों के अकॉर्डिंग में उनका भारी था, उनके ऊपर यह सिस्टम लागू नहीं हुआ। तो सिर्फ तीन ही ट्रायड बन पाए, मतलब तीन तीन के सिर्फ तीन ही सेट बने। कैसे? एक तो पहला यह है लिथियम सोडियम पोटेशियम, दूसरा है कैल्शियम स्ट्रॉन्शियम बेरियम, और तीसरा है क्लोरीन ब्रोमीन और आयोडीन। ठीक है, ये तीन ही सेट सिर्फ बन पाए। अब दिक्कत ये रही कि इनमें भी, मतलब इनके बाद जो एलिमेंट्स थे वो तो फॉलो नहीं करे इसको, और तीन बन पाए, बाकियों ने फॉलो नहीं किया, यहां दिक्कत आ गई और ये सिस्टम हो गया रिजेक्ट। क्यों? बाकियों पे काम ही नहीं कर रहा था, सिर्फ तीन के बाद सेट, और ऐसा सिस्टम हमें थोड़ी चाहिए जो कुछ पे काम करे कुछ पे ना करे, तो इसलिए सिस्टम को रिजेक्ट कर दिया गया। और एक मैं एग्जाम्पल देके भी आप लोग को समझा देता हूं कि कैसा था। Like for example, if we take the first set, lithium और पोटेशियम का मास अगर एवरेज करके निकाल दिया जाए will be रफली equal to the mass of sodium.
ये सिस्टम है। ऐसे ही कैल्शियम और बेरियम का जो मास है अगर इसको टोटल करो और डिवाइडेड बाय 2 कर दो, इट वुड रफली be equal to the mass of strontium. अगर आप क्लोरीन और आयोडीन का मास ले लो और उसको ऐड करके डिवाइडेड बाय 2 कर दो तो इट वुड बी रफली equal to the mass of bromine Br. Okay, ये डॉबरीनर के ट्रायड थे। चलिए जरा टेक्स्ट देखते हैं कि हमारा टेक्स्ट क्या बोल रहा है। A German chemist identified some groups having 3 elements each. कुछ ऐसे ग्रुप्स बनाए गए जो तीन-तीन एलिमेंट्स के सेट में क-, मतलब सेट किए गए, तीन-तीन एलिमेंट्स का सेट बनाया गया। So he called these groups as triads. इन ग्रुप्स को ट्रायड्स नाम दिया गया। Dobereiner showed that when the three elements in a triad were written in the order of increasing atomic masses, जब आप इनको इंक्रीजिंग एटॉमिक मासेस के ऑर्डर में लिखते हो, मतलब लिथियम का कम है, लिथियम से ज्यादा सोडियम, सोडियम से ज्यादा पोटेशियम। क्लियर हुआ? जब भी आप इंक्रीजिंग एटॉमिक मासेस के बेसिस पे इन्हें अरेंज करते हो तो क्या होगा? The atomic mass of the middle element was रफली the average of the atomic masses of the other two elements. मतलब बाकी दोनों एलिमेंट्स के एवरेज निकाल दो अगर, तो that would be equal to the mass of middle element. Clear? यही हमारा स्टेटमेंट बोल रहा है। For example, take the triad consisting of lithium, sodium and potassium with the respective atomic masses. अब क्या एटॉमिक मासेस लिए हुए हैं देखिए जरा, 6.9, 39 एंड 23। तो हमें क्या करना है, lithium plus potassium upon 2 is equals to sodium, यह आना चाहिए हमारा। चलिए चेक करते हैं, लिथियम का क्या है, 6.9 प्लस 39.0 अपॉन 2, कितना आंसर आ रहा है, 39 प्लस 6 होता है हमारा 45, 45.9 आ रहा है ये इस तरीके से। अब डिवाइडेड बाय 2, मैं इसको एक काम करता हूं, 45.9 को अभी कैलकुलेशन करने के लिए रफली 46 ले लेता हूं। तो 46 बाय 2 कितना हो गया, 23, 23 आ रहा है 46 बाय 2। देखो मास कितना है सोडियम का, 23। ये सिस्टम फॉलो किया गया डॉबरीनर ट्रायड में। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं। Group B and C form Dobereiner triad. यहां डॉबरीनर ट्रायड की एक टेबल दी है और उन्होंने ये बोला है कि ग्रुप बी है और जो ग्रुप सी है ये दोनों डॉबरीनर ट्रायड बना रहे हैं, बट हमारा ग्रुप ए डॉबरीनर ट्रायड नहीं बना रहा है। और ये भी एक ऑर्डर है नाइट्रोजन, फास्फोरस और आर्सेनिक का, ठीक है। सो आगे Dobereiner triad, Dobereiner's could, uh, Dobereiner could identify only 3 triads from the elements known at that time, hence this system of classification into triads was not found to be useful. उस टाइम पे सिर्फ 3 ट्रायड बने, इसलिए ये सिस्टम यूजफुल नहीं हुआ, रिजेक्ट हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं।
इन 1866 जॉन न्यूलैंड्स, 1866 में न्यूलैंड्स नाम के, अपॉस्ट्रोफी नहीं है यहां पे, उनका नाम ही है न्यूलैंड्स। ओके, सो न्यूलैंड्स ने क्या किया, उस टाइम के नोन एलिमेंट्स को इंक्रीजिंग एटॉमिक मास के अकॉर्डिंग अरेंज किया। सो, आप देख रहे होंगे कि ज्यादातर किसको यूज किया जा रहा है, एटॉमिक मास को यूज किया जा रहा है यहां पे। सो इंक्रीजिंग एटॉमिक मासेस को यूज किया गया यहां पे, एलिमेंट्स को इंक्रीजिंग एटॉमिक मासेस के ऑर्डर में अरेंज किया गया। Next, he started with the element having the lowest atomic mass. Hydrogen सबसे लोएस्ट एटॉमिक मास होता है, इससे शुरू किया और उस टाइम पे जो सबसे भारी एलिमेंट हमारे पास था दैट वाज थोरियम। थोरियम हमारे पास वहां उस टाइम पे सबसे हैवी एलिमेंट था, जिसका, अ, जो फिफ्टी सिक्स्थ एलिमेंट था, फिफ्टी सिक्स्थ। तो टोटल उस टाइम पे कितने एलिमेंट्स थे, क्वेश्चन आ जाता है कि न्यूलैंड की टेबल में कितने एलिमेंट्स थे टोटल। सो न्यूलैंड की टेबल, अ, कंप्राइज्ड ऑफ 56 एलिमेंट्स। ओके, ये चीज आप ध्यान रखिएगा। He found that every eighth element has properties similar to that of the first element. अब इसके लिए मैं आपको एक छोटी सी टेबल बना के सिंपल वे में एक्सप्लेन करता हूं। देखिए, एक, ठीक है, अब देखिए ये 1 2 3 4 5 6 7, हम इसको साथ में ही अरेंज करते हैं, हमें आठवां हटाना है, पूरा चला गया, कोई बात नहीं। देखिए अभी हमारे पास कितने हैं, 1 2 3 4 5 6 7। मुझे 7 कॉलम चाहिए थे और ये मैंने डॉबरी, ये न्यूलैंड के, अ, अरेंज कर दिए एलिमेंट्स, 56 एलिमेंट्स को इस तरीके से अरेंज किया। अब आप देख रहे हो कि यहां 7 कॉलम है, है ना। ऐसे ही मैं पहले आपको यह चीज बता ही देता हूं सीधा कि हमारे पास सुर कितने हैं, सा रे गा मा पा ध नी। सो सा रे गा मा पा ध नी और फिर से सा आता है। तो आपने देखा शुरुआत सा से होती है, सा रे गा मा पा ध नी सा, फिर से सा आता है आठवां। तो वैसे ही ये बोला कि जैसे म्यूजिकल नोट्स होते हैं ना, जैसे कि हर पहला नोट आठवें नोट से सेम होता है, सा रे गा मा पा ध नी सा, जैसे पहला और आठवां नोट सेम है म्यूजिक का, वैसे ही every first and eighth element would have similar properties. अब कैसे देखिए, पहला एलिमेंट समझ लो मेरा ये है, 1 2 3 4 5 6 7 8।
इन दोनों की प्रॉपर्टी सेम होगी। अब समझ लो मैं पहला इसको मान लूं, अगर मैं यहां से काउंटिंग शुरू करूं, इसको पहला मान लूं, तो एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, आठ, ये और ये, इन दोनों की प्रॉपर्टीज सेम होंगी। तो हर पहले और हर आठवें एलिमेंट की प्रॉपर्टी सेम होगी, just like the musical notes. जैसे पहला और आठवां म्यूजिकल नोट सेम होता है, वैसे ही पहले और आठवें, हर पहले और आठवें की। इसको अगर आप पहला मान लो इस वाले को, तो एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात और आठ, ये देखो, फिर ऊपर नीचे आ गए। ऐसा न्यूलैंड्स ने अरेंज किया इंक्रीजिंग एटॉमिक मासेस के बेसिस पे। तो इस तरीके से इंक्रीजिंग एटॉमिक मासेस के बेसिस पे अरेंज किया गया और प्रॉपर्टीज को कुछ इस तरीके से रखा गया कि हर पहला और आठवें एलिमेंट की प्रॉपर्टी सिमिलर होगी, ऐसा अरेंजमेंट किया गया। बहुत अच्छी तारीफ की बात है भैया कि न्यूलैंड ने इतनी मेहनत करी और बहुत अच्छा काम किया। धीरे धीरे स्टैंडर्ड बढ़ रहा था ना, डॉबरीनर ने सिर्फ तीन बनाए, इनने 56 एलिमेंट्स को अरेंज कर दिया, तो ये तो अच्छी बात थी। चलिए आगे बढ़ते हैं। He found that every eighth element has properties similar to that of the first. He compared this to the octaves found in music. और इसी तरीके से उसने जो आठ का सेट है ना, ऑक्टेव मतलब ऑक्ट मींस आठ, तो जिस तरह से वो आठ का सेट है वैसे ही म्यूजिकल नोट्स में, वैसे ही उसने यहां पे इसको कंपेयर किया म्यूजिकल नोट्स से। Next, therefore he called it the law of octaves, it is known as Newland of octaves. ठीक है, सो यहां पे न्यूलैंड के लॉ ऑफ ऑक्टेव इसी को बोला जाता है, और आपको रीजन समझ आ गया होगा कि क्यों बोला जाता है इसे। आगे बढ़ते हैं। In Newlands octaves the properties of lithium and sodium were found to be same. जो लिथियम और सोडियम है उनकी प्रॉपर्टी जो है वो सेम पाई गई। Sodium is the eighth element after lithium, क्योंकि लिथियम के बाद सोडियम आठवां एलिमेंट है। तो अभी तक तो हमारा सिस्टम सही चल रहा है, आगे देखते हैं गड़बड़ कहां हो गई। Similarly beryllium and magnesium resemble each other. जब भी आप एक चीज है, जब भी आप पढ़ने बैठते हैं, वीडियोस देखते हैं, अपनी NCERT को भी साथ खोल के बैठे। NCERT जो है आपको पहले भी बताया गया है कि हमारी होली बुक है, उसको हमें बहुत ध्यान से पढ़ना है, उसको अच्छे से याद करना है, बाय हार्ट करना है। और अभी के लिए ही नहीं, अगले साल इलेवेंथ और ट्वेल्थ के लिए भी वो होली बुक रहेगी हमारे लिए। ठीक, सो NCERT को सामने रख के और फिर ये चीजें देखते जाएं और रेफर भी करते जाएं। एनी हाउ डायग्राम्स आपको सब यहां पे भी मिलेंगे। Magnesium resemble each other. A part of the original form of Newlands octave is given. Newland के ऑक्टेव दिए गए हैं यहाँ पे, उसका एक छोटा सा पार्ट दिया गया है ओरिजिनल टेबल का। चलिए उसको देखते हैं। यह है हमारी ओरिजिनल टेबल का एक छोटा सा पार्ट, जिसमें आप देख पा रहे हो कि यहां पे लिथियम के जस्ट नीचे हमने सोडियम को बिठाया हुआ है, वही सेम प्रॉपर्टी। अब जैसे कि Lithium first, second, third, fourth, fifth, sixth, seventh, eighth, पहला और आठवां सेम। अब इसको चलो इसको पहला मान लेते हैं, 1 2 3 4 5 6 7 8, इन दोनों की प्रॉपर्टीज सेम होनी चाहिए। ऐसा न्यूलैंड का सिस्टम था। मगर अब यहां पे आप एक चीज देखिए, मतलब यहां तक तो चलो उसका सिस्टम था, अब हम गलतियां पढ़ना शुरू करते हैं और गलतियां जब हम देखेंगे तो हम स्लाइड को बार-बार इसको रेफर करेंगे, ठीक है। देखिए सबसे पहले ये न्यूलैंड्स लॉ ऑफ ऑक्टेव्स का भी वही चल रहा है। अब law of octave was applicable only up to calcium, सिर्फ कैल्शियम तक ये एप्लीकेबल था। उसके बाद ये फ्लॉप शो हो गया, ये सिर्फ और सिर्फ कैल्शियम तक एप्लीकेबल था। ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि कहां तक न्यूलैंड लॉ ऑफ ऑक्टेव चला है, कहां तक वो बराबर तरीके से चला है, तो हम लिखेंगे वहां सिर्फ और सिर्फ कैल्शियम तक चला है, उसके बाद कुछ उसने अच्छा काम नहीं किया। As after calcium every eighth element did not possess property similar to that of, that of the first. आठवें एलिमेंट ने पहले की प्रॉपर्टीज को सिमिलैरिटी वाला वो जो पॉइंट था उसे छोड़ दिया, उसे त्याग दिया, वो सिस्टम खत्म हो गया। नेक्स्ट, इट वाज अज्यूम्ड, तो हमारा ये पहला ड्रॉबैक है, ठीक है, इसको आप लोग खास करके पढ़े ड्रॉबैक के फॉर्म में। ये न्यूलैंड्स लॉ ऑफ ऑक्टेव्स ही चल रहा है, मगर ये उसके ड्रॉबैक्स हैं स्पेसिफिकली, ठीक है। सो ये drawback, as after calcium every eighth element did not possess property similar to that of the first. कमी निकली ना इसमें, देखा आपने, कमी है, as after calcium every eighth element did not possess. दूसरी कमी देखिए, it was assumed by Newland that only 56 elements existed. Newland बोले 56 से ज्यादा कोई एलिमेंट नहीं आएगा, इतने ही है बस जो है। खुद को उनने कोशिश की थी कि अच्छा प्रूफ करने की और सही प्रूफ करने के लिए उसके लिए उन्होंने जस्टिफिकेशन दिए, बट उनने 56 एलिमेंट्स को बोल दिया कि यही फाइनल है, इससे ज्यादा नहीं आ सकते। चलिए आगे, and no more elements would be discovered in the future, और आगे कभी कोई एलिमेंट नहीं आएगा। But later on several new elements were discovered, बाद में बहुत सारे एलिमेंट्स की डिस्कवरी हुई, whose properties did not fit into the law of octaves, जिनकी प्रॉपर्टीज लॉ ऑफ ऑक्टेव्स में फिट नहीं बैठी, उन्हें रिजेक्ट कर दिया गया। इन ऑर्डर टू, ये दूसरा हो गया हमारा है ना drawback, in order to fit elements into his table Newlands adjusted two elements in the same slot but also put some unlike elements under the same note. चलिए देखते हैं इसको समझने के लिए कि उनने क्या किया। कई जगह आप देखेंगे, जैसे एक यहां देखो और एक यहां वाली कंडीशन में देखो, एक ही स्लॉट में दो-दो एलिमेंट्स को डाल दिया, एक ही स्लॉट में दो-दो एलिमेंट्स को डाल दिया। और कई जगह तो उनने ऐसा किया है कि जो एलिमेंट सिमिलर कहीं और है और उसको अरेंज कहीं और कर दिया। लाइक फॉर एग्जाम्पल यहां देखिए, iron, oxygen, sulphur non metal है, आयरन मेटल है, कहां से दोनों की प्रॉपर्टीज सिमिलर आएंगी? और उधर देखो कोबाल्ट एंड निकल, अब ये कोबाल्ट और निकल मेटल्स हैं और ये नॉन मेटल्स हैं। कोबाल्ट और निकल को आयरन के साथ रखना चाहिए था, यहां सही है क्लोरीन, ये फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, ये तो सही अरेंज किया है, बीच में कोबाल्ट और निकल क्यों डाल दिया, गलती कर दी, और वो भी एक ब्लॉक में दो दो डाल दिए।
यहां प्रॉब्लम आ गई। आयरन मेटल है, वो कोबाल्ट निकल मेटल है, लिथियम सोडियम पोटेशियम, ये सारे मेटल्स हैं, बट आपने इन दो एलिमेंट्स को नॉन मेटल्स के साथ डाल दिया, तो यहां पे डिसिमिलैरिटी आ गई और ये पॉइंट उन्हीं की खुद की टेबल के लिए खराब हो गया, अपने ही पैर पे कुल्हाड़ी मारना। ठीक है, आगे Cobalt and nickel are in the same slot and these are placed in the same column as fluorine, chlorine and bromine, which have very different properties than though, than these elements. जिनकी प्रॉपर्टी फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन से बिल्कुल मैच नहीं करती, कोबाल्ट निकल को उनके साथ डाल दिया। आगे बढ़ते हैं। Iron, which resembles cobalt and nickel in properties, has been placed far away from these elements. Iron को कोबाल्ट और निकल से अलग प्लेस कर दिया गया, जो इनसे मैच खाता था बट अलग कर दिया। With the discovery of noble gases, the law of octaves became irrelevant. Noble gases की डिस्कवरी के साथ ये लॉ ऑफ ऑक्टेव्स जो है उसकी बुरी तरीके से बैंड बज गई। लॉ ऑफ ऑक्टेव्स खराब, फ्लॉप मान लिया गया और इसे रिजेक्ट कर दिया गया वर्ल्ड वाइड। नोबल गैसेस वो गैसेस जो किसी के साथ रिएक्ट नहीं करती और इनर्ट फॉर्म में रहती है। इनर्ट मतलब नॉन रिएक्टिव फॉर्म। बट मेरा ये स्टेटमेंट जो है आपको ट्वेल्थ में आके गलत लगेगा। क्यों? क्योंकि वहां पे आप आ, एक चैप्टर आएगा जिसमें हम लोग पढ़ेंगे पी ब्लॉक एलिमेंट्स, एक चैप्टर आएगा, वो पी ब्लॉक एलिमेंट्स में ये पढ़ते हैं कि नोबल गैसेस जो होती हैं वो भी कहीं कहीं कुछ कुछ रिएक्ट करती हैं, वो रिएक्शन देती हैं। तो फॉर 10th क्लास आप यही समझें कि नोबल गैसेस जो है वो किसी के साथ रिएक्ट नहीं करती, वो थोड़ा लेवल ऊपर उठेगा तो अपने आप ट्वेल्थ में आपको वो चीजें समझ आएगी। But for now noble gases react with none, किसी के साथ भी रिएक्ट नहीं करता वो, ठीक है। और नोबल गैसेस इनर्ट कहलाती हैं। आगे बढ़ते हैं। Newlands law of octaves worked well with lighter elements only. Newland का जो लॉ ऑफ ऑक्टेव्स था वो सिर्फ और सिर्फ लाइटर एलिमेंट्स के साथ ही ढंग से काम करता था और बाकियों के साथ उसने नहीं किया। वो बता ही चुके हैं कि पहले कैल्शियम के बाद उसने काम ही नहीं किया अच्छे से, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए आगे आता है अब mendeleevs periodic table. Mendeleevs periodic table जो है ये बड़ी ही बहुत अच्छी क्वालिटी से बनाई हुई एक पीरियोडिक टेबल है। हाँ, इसमें माना कि हमने गलतियां हैं, बट मेंडेलीव ने जो दिमाग इसमें लगाया था वो बहुत एक्सेलेंट क्वालिटी का, बहुत अच्छे लेवल का दिमाग लगाया था। कुछ एक गलतियां हर जगह होती हैं, यहां पे भी हुई हैं। चलिए देखते हैं कि क्या अच्छा था क्या बुरा था। The main credit for classifying element goes to Dmitri Ivanovich Mendeleev. ये मेंडेलीव को सबसे ज्यादा क्रेडिट दिया जाता है सबसे अच्छा क्लासिफिकेशन ऑफ एलिमेंट्स के लिए। He was the most important contributor to the early development of periodic table, और वो सबसे अच्छा कंट्रीब्यूटर रहा है early development of periodic table के लिए, wherein the elements were arranged on the basis of their fundamental property, the atomic mass. और यहां पे भी एटॉमिक मास के बेसिस पे एलिमेंट्स को अरेंज किया गया।
And also on the similarity of chemical properties, और साथ ही साथ में ध्यान दिया गया केमिकल प्रॉपर्टीज के ऊपर। तो यहां क्या दो चीजों पे ध्यान दिया गया, एक एटॉमिक मास और एक उनकी केमिकल प्रॉपर्टीज। चलिए आगे बढ़ते हैं। Mendeleev had 63 known elements. Mendeleev के पास कितने नोन एलिमेंट्स थे उस टाइम पे? 63। न्यूलैंड्स के पास कितने थे? 56, ठीक है। और डॉबरीनर के पास एलिमेंट्स तो थे मगर, अ, तीन सेट के बाद उनके काम नहीं बना, वो रिजेक्ट हो गया। तो 63 नोन एलिमेंट्स थे। He studied the relation between the atomic masses of the elements and their physical and chemical properties. उन्होंने atomic mass और physical chemical properties के ऊपर ध्यान दिया। Among chemical properties, Mendeleev focused on the compounds formed by elements with oxygen and hydrogen. एक बहुत खास बात, उनने क्या किया, केमिकल प्रॉपर्टीज के लिए क्या ध्यान दिया कि कोई भी एलिमेंट, समझ लो मैं उस एलिमेंट को बोलता हूं आर, वो पर्टिकुलर एलिमेंट आर ऑक्सीजन के साथ कैसा कंपाउंड बना रहा है और ये पर्टिकुलर एलिमेंट आर हाइड्रोजन के साथ कैसा कंपाउंड बना रहा है। उनने इस चीज पे ध्यान दिया कि कोई भी एलिमेंट जो है वो ऑक्सीजन के साथ क्या फॉर्मूला देगा, हाइड्रोजन के साथ क्या फॉर्मूला देगा। ऑक्सीजन के साथ ऑक्साइड देता है, हाइड्रोजन के साथ हाइड्राइड देता है। इस चीज पे उनने ध्यान दिया। अभी जब हम टेबल देखेंगे तो उसमें और अच्छे से समझ आएगा। Among chemical properties, Mendeleev focused on the compounds formed by elements with oxygen and hydrogen. He selected hydrogen and oxygen as they, uh, they are very reactive and formed compounds with most elements. क्यों लिया गया ऑक्सीजन और हाइड्रोजन? क्योंकि ये दो एलिमेंट्स ऐसे, ऐसे हैं जो हर किसी के साथ रिएक्ट कर जाते हैं, ऑक्सीजन और हाइड्रोजन ये हर किसी के साथ रिएक्ट कर जाते हैं। इस कारण से ऑक्सीजन और हाइड्रोजन को ही हमने कंसिडर किया एलिमेंट्स के साथ रिएक्शन में। आगे, <clears throat> The formula of the hydrides and oxides formed by an element were treated as one of the basic properties of an element for its classification. और सबसे इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी किसे माना गया? हाइड्राइड्स और ऑक्साइड्स के फॉर्मेशन को। हाइड्राइड्स और ऑक्साइड्स के फॉर्मेशन को सबसे इंपॉर्टेंट, अ, मतलब सिस्टम बना माना गया एलिमेंट्स को क्लासिफाई करने के लिए। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं अब ये सिस्टम क्या था, कैसे काम आता है। He took 63 cards. मैं आपको इसकी पूरी कहानी सुना देता हूं, फिर हम टेक्स्ट देखते हैं। 63 एलिमेंट्स थे, उनने एलिमेंट्स के ऐसे कार्ड्स बनाए और हर एलिमेंट का नाम उस पर लिख दिया। <clears throat> इस तरीके से एलिमेंट का नाम लिख दिया। अब इस तरीके से उनने टोटल 63 कार्ड्स बना दिए। इस तरीके से उनके सामने पूरा बोर्ड था, इस तरीके से उनके सामने पूरा बोर्ड था और उनने क्या किया, बोर्ड पे कुछ फॉर्मूले लिखे। कैसे फॉर्मूले लिखे आप यहां देखिए, ये दिख रहे हैं ऊपर आर ओ आर एच, मतलब जो ऑक्साइड के साथ आर ओ और हाइड्राइड आर एच टाइप की बनाए, जो R O R H two type की ऑक्साइड और हाइड्राइड बनाए, जो आर टू ओ थ्री और आर एच थ्री टाइप का ऑक्साइड हाइड्राइड बनाए। इस तरीके से उनने एलिमेंट्स के फॉर्मूलाज को लिख दिया ऊपर।
अब उनने देखा एलिमेंट, जैसे समझ लो एक एलिमेंट का ये कार्ड उनने ले लिया अपने हाथ में, अब उनने देखा ये एलिमेंट इस टाइप का फॉर्मूला बना रहा है, तो इस फॉर्मूला, इस वाले पर्टिकुलर फॉर्मूला के नीचे उनने एक पिन से उसको दबा दिया। जैसे आप लोगों के, अ, स्कूल्स में, अ, जो, अ, बोर्ड होता है ना, सॉफ्ट बोर्ड, उस पर अपन लोग थंब पिन से लगा देते हैं। जो हमारे सॉफ्ट बोर्ड पिन्स आती हैं उनसे हम लोग टक कर देते हैं ना उसके शीट को, चार्ट पेपर को। सेम वैसे ही कार्ड्स को उनने पिन से ऐसे टक कर दिया। अब दूसरा एलिमेंट जो है वो ये फॉर्मूला शो कर रहा था, तो यहां लगा दिया, फिर यहां लगा दिया, फिर यहां लगा दिया था। अब जो पांचवा एलिमेंट आया वो फिर से ये प्रॉपर्टी शो कर रहा था, इसको लगा दिया। ऐसे करते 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 पूरे 63 के 63 एलिमेंट्स इस तरीके से फॉर्मूले इसके नीचे अरेंज हो गए। खास बात यह रही कि फॉर्मूला हमने जब देखा ना, अब जैसे ये फॉर्मूला जो है वो इतने एलिमेंट्स फॉलो कर रहे हैं, तो ये एलिमेंट्स केमिकल प्रॉपर्टी भी एक जैसी शो करते होंगे, तभी इस तरीके का फॉर्मूला फॉलो कर रहे हैं, तभी इस तरह का, अ, फॉर्मूला दे रहे हैं, क्योंकि उनकी वैलेंसी, वैलेंसी का तो खैर कंसेप्ट ही नहीं था, मगर एटॉमिक मास के, अ, बेसिस पे उनने अरेंज किया। अब उनने जो ये अरेंजमेंट किया है एलिमेंट्स का पूरा, ये इंक्रीजिंग एटॉमिक मास के बेसिस पे किया गया है कि मतलब एटॉमिक मास तो बढ़ रहा है, बट साथ ही साथ में उनने प्रॉपर्टीज का भी ध्यान रखा है। कैसे? इन फॉर्मूलाज के कारण। ये देखो, इन फॉर्मूलाज के कारण उनने प्रॉपर्टी का ध्यान रखा है और ये फॉर्मूला यहां तक अरेंज्ड है। ठीक, क्लियर हुआ। अब उनने क्या किया, उनके साथ जब, अब जैसे इस हेडिंग के अंडर में जितने भी कार्ड्स आए थे उनको उनने देख लिया और उन कार्ड्स के हिसाब से उनने एलिमेंट्स को ऊपर से नीचे लाइन में जमा दिया कि भाई इनकी प्रॉपर्टी सिमिलर है। कितना अच्छा दिमाग लगाया ये मेंडलीव ने, इससे केमिकल प्रॉपर्टी पकड़ में आ गई और साथ ही साथ में इंक्रीजिंग एटॉमिक मास के बेसिस पे एलिमेंट्स अरेंज हो गए। ये पहली चीज, और ये फॉर्मूला लिखा हुआ है। चलिए आगे नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। He then took 63 cards and on each card he wrote down the properties of one element. उसने उस एलिमेंट की प्रॉपर्टी वहां लिख दी। He sorted out the elements with similar properties and pinned the cards together on a wall. और दीवार पर उनने उसको पिन करते गए, पिन करते गए सेम टाइप के एलिमेंट्स की प्रॉपर्टीज को। He observed the, he observed that most of the elements got a place in a periodic table and were arranged in the order of their increasing atomic masses. कि ऑलमोस्ट सारे ही एलिमेंट्स को जगह मिल गई periodic table में और उनको इंक्रीजिंग एटॉमिक मास के बेसिस पे अरेंज कर दिया गया। Next, it was also observed that there occurs a periodic recurrence of elements. Periodic recurrence of elements मतलब समझते हो कि हमने ये देखा कि एटॉमिक मास के बेसिस पे जब हमने एलिमेंट्स को अरेंज किया तो कुछ टाइम बाद है ना प्रॉपर्टी फिर से, फिर से आ रही थी, वही सेम प्रॉपर्टी हमें फिर से देखने को मिल रही थी। जैसे कि हम यहां पे देख पा रहे हैं कि ये lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium, इनकी प्रॉपर्टीज एक दूसरे से मैच कर रही थी, मतलब हर थोड़े गैप के बाद प्रॉपर्टी सिमिलर होती थी। लिथियम इतने एलिमेंट्स के बाद फिर सोडियम, फिर इतने एलिमेंट्स के बाद पोटेशियम, फिर रुबिडियम, फिर सीजियम। इस तरीके से हर गैप के बाद प्रॉपर्टी सिमिलर हो रही थी और एलिमेंट्स को अरेंज किया गया था इस तरीके से इंक्रीजिंग एटॉमिक मासेस के बेसिस पे। क्लियर हुआ इतना? आगे, It was also observed that these occurs a periodic recurrence of elements with similar physical and chemical properties. Recurrence हो रहा था physical और chemical properties का। On this basis, Mendeleev formulated a periodic law और इन बेसिस पे मेंडलीव ने एक पीरियोडिक लॉ बना दिया। उनने एक लॉ बना लिया इस चीज के लिए जिसे mendeleevs periodic law बोला जाता है। Which states that, अब ध्यान से लॉ देखना, the properties of elements are the periodic function of their atomic masses. जो एलिमेंट्स की प्रॉपर्टीज होती हैं वो पीरियोडिक फंक्शन है उसके एटॉमिक मासेस का। मतलब एटॉमिक मासेस जो है उनके कारण किसी भी सब्सटेंस की केमिकल प्रॉपर्टी होती है। That means chemical property depend upon chemical property depend upon the atomic masses. Chemical property जो है वो एटॉमिक मास पे डिपेंड करती है। ये इनने लॉ दिया। चलिए बढ़िया किया, अभी तक सब अच्छा चल रहा है। Mendeleev's periodic table contains vertical columns called groups and horizontal rows called periods. बहुत अच्छी चीज, देखिए बहुत अच्छी चीज है कि मेंडलीव ने ग्रुप्स और पीरियड्स बना दिए। अब देखिए ऐसे में ग्रुप्स होते हैं ऊपर से नीचे, ये ऊपर से नीचे होते हैं ग्रुप्स। देखो लिखा भी है 1 2 3 4 5 6 7 एंड 8, 8 ग्रुप्स हैं। और पीरियड्स देखो 1 2 3 4 5 और 6, मतलब वहाँ से यहाँ की तरफ पीरियड्स हैं और ऊपर से नीचे ग्रुप्स हैं। तो ग्रुप्स और पीरियड्स में डिवाइड किया गया। आप ये ध्यान से अपने दिमाग में बिठा लें कि 8 ग्रुप्स हैं और 6 पीरियड्स हैं मेंडलीव periodic table में। So we have 8 groups and 6 periods in the Mendeleev's periodic table. और एक चीज ध्यान से सुनो, एक एक कॉलम में दो हैं, देखो आप दो उसमें ग्रुप्स बने, मतलब एक ही ग्रुप में पर्टिकुलर में दो आपको है ना ऐसे ऊपर से नीचे कॉलम्स मिल रहे होंगे। कैसे देखो, एक तो ये है ए और इसी पर्टिकुलर उसमें, इसी पर्टिकुलर ग्रुप में दूसरा कॉलम है ये बी। फिर देखो दूसरे वाले ग्रुप में एक है ए और फिर एक है बी। आप देख रहे हो एक ही ब्लॉक में दो दो एलिमेंट्स ऐसे अरेंज्ड है, मतलब आधे ए वाले हैं और कुछ बी वाले हैं। ऐसे यहाँ पे भी देखो दो है, ऐसे ही इसमें है, उसी प्रकार इसमें है, ऐसा हर जगह। और लास्ट वाले में देखो तीन है, एक दो और तीन, ये मुझे तीन मिल रहा है ना देखो कॉलम्स। तो एक एक ग्रुप में आपको दो दो कॉलम मिलेंगे, देखो एक और दो। क्लियर हुआ? सो, हर ग्रुप में, हर ग्रुप में जैसे इस ग्रुप में दो, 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 इस ग्रुप में दो और आखिरी वाले ग्रुप में तीन, इस तरीके से अरेंज्ड है एलिमेंट्स एक ग्रुप में दो दो कॉलम्स में। क्लियर हुआ? आगे फिर आता है हमारा groups and horizontal rows called periods. चलिए आगे बढ़ते हैं। In the formula for oxides and hydrides, at the top of the column, the letter R is used to represent any of the element. ये मैंने आपको पहले ही बता दिया है कि R का मतलब है वो एलिमेंट, इनमें से कोई भी एलिमेंट है वो तो उनने फॉर्मूला बनाया है, तो किसी भी एलिमेंट को उनने रिप्रेजेंट करने के लिए R use कर दिया है, जनरल R use किया है। ठीक है, आगे um, note the way formula are written. For example, the hydride of carbon CH4 is written as RH4. R की जगह कोई भी एलिमेंट हो सकता है, वो तो उनने सबके ऊपर इसलिए RR लिख दिया। And the oxide CO2 as RO2. अब mendeleevs periodic table के अचीवमेंट्स कि क्या अच्छा मेंडलीव periodic table के साथ हुआ है, चलिए। Mendeleev had to place an element with a slightly greater atomic mass before an element with a slightly lower atomic mass. The sequence was inverted so that elements with similar properties could be grouped together. अब इसको मैं आपको एक्सप्लेन करता हूं, एक बार और देख लो। The elements with similar properties could be grouped together, इसीलिए वो ऑर्डर चेंज किया गया। कैसे किया गया देखो, इनका कहना है इस पॉइंट में कि कुछ ऐसे एलिमेंट्स भी हैं, वैसे तो इंक्रीजिंग एटॉमिक मासेस के बेसिस पे अरेंज किया गया है, बट कुछ ऐसे एलिमेंट्स भी हैं जिसमें ज्यादा वाले को पहले रख दिया है और कम मास वाले को बाद में रखा है। इसका मतलब फॉर एग्जाम्पल जिसका 40 मास था उसको बाद में रख दिया, जिसका 42 था उसको पहले रख दिया। क्यों रखा ऐसा? प्रॉपर्टीज सिमिलर करने के लिए। हो सकता है जिसको हम यहां रख रहे हो उसकी प्रॉपर्टी यहां ज्यादा जम रही हो इनके साथ, और जिसको हम यहां रख रहे हो इनकी प्रॉपर्टी यहां ज्यादा जम रही हो इनके साथ, इसलिए ये चीज की गई। इसके एग्जाम्पल्स भी हैं, चलिए देखते हैं। ये देखिए यहां 29.98 पहले है और 28.09 बाद में है। क्लियर? एक एग्जाम्पल तो हमारे सामने ये आ गया। उसके बाद हम और देख लेते हैं 50.94, ये देखिए 50.94 और 50.20, ये दूसरा एग्जाम्पल। ठीक है, फिर यहां देखिए 58.93 और 58.71, ये तीसरा एग्जाम्पल। ज्यादा वाले को पहले रखा है और कम वाले को बाद में रखा हुआ है। और बाकियों में भी देख लें क्या कि कहीं ऐसा है 78, 79, और यहां पे भी कोई नहीं है, इसके नेक्स्ट वाले कॉलम में भी कोई नहीं है। ये है एक, ये रह दो, देखिए 127.60, 126.90, ज्यादा वाला पहले कम वाला बाद में। मैंने इसलिए सर्कल किए हैं कि आप भी अपनी बुक में मार्क कर लें या इन्हें नोट कर लें, एग्जाम में पूछा जा सकता है कौन कौन से पेयर हैं। एनसीईआरटी में मेंशन्ड है क्योंकि ये चीज, ये जो आ, आपका पूरा जो ये कंटेंट है ये पूरा का पूरा एनसीईआरटी बेस्ड है, बहुत अच्छे से। एनसीईआरटी का एक भी इंपॉर्टेंट पॉइंट इसमें मिस नहीं किया है, टू बी वेरी स्पेसिफिक, एक भी एनसीईआरटी का पॉइंट मिस नहीं किया है, सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स इसमें उठा के डाले गए हैं। ठीक है, ध्यान से देखिएगा। और फिर लास्ट में क्या हमारे पास कोई ऐसा है जो ऐसी गड़बड़ शो कर रहा हो, देख लेते हैं अच्छे से। नहीं, ऐसा कोई भी नहीं है। फिर अब जो ऐसी गड़बड़ कर रहा है, तो हमारे पास ये पेयर्स हैं जिसमें ज्यादा मास वाले को पहले और कम मास वाले को बाद में रख दिया है, सिर्फ और सिर्फ इसीलिए ताकि प्रॉपर्टीज मैच हो जाएं। और ये खासियत है, ये तो अच्छी चीज है कि उनने ये दिमाग लगाया कि चलो भाई मास कम ज्यादा होता है चलता है, बट प्रॉपर्टीज सिमिलर रहनी चाहिए, ये उनने खासियत दिखाई। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं।
<clears throat> नेक्स्ट पॉइंट, फॉर एग्जाम्पल अब यहां पे उन्होंने दे रखा है कोबाल्ट अपीयर्ड बिफोर निकल, वो हम लोग ऑलरेडी सर्कल कर चुके हैं। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। Mendeleev left some gaps in his periodic table. Instead of looking upon these gaps as defects, Mendeleev boldly predicted the existence of some elements that had not been discovered at that time. इनका यह मतलब है कि मेंडलीव ने अपनी पीरियोडिक टेबल में कई जगह पे है ना खाली गैप्स छोड़े हैं, ठीक है, इस तरीके से देखिए खाली गैप्स उनने छोड़े हुए हैं। तो ये खाली गैप्स जो छोड़े हुए थे ये क्यों छोड़े गए थे? उन्होंने ये बोला कि हो सकता है कभी इन फ्यूचर यहां पे कोई एलिमेंट आ जाए, इन फ्यूचर हो सकता है कि यहां कभी कोई एलिमेंट आ जाए। तो उनने प्रेडिक्शन किया कि भाई फ्यूचर में एलिमेंट्स आएंगे। जैसे न्यूलैंड्स ने बोल दिया था ना कि कुछ नहीं आएगा, 56 ही है बस ये, ठीक है, वैसे ही इनने बोला कि नहीं एलिमेंट्स आएंगे और डिस्कवर होंगे आगे, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। फिर, um, Mendeleev named them by prefixing, बहुत अच्छा पॉइंट है, हमारे लिए बड़ी खास बात है ये। Mendeleev named them by prefixing a Sanskrit numeral. उनने संस्कृत का एक वर्ड यूज किया जिसका नाम था एक, एक, ठीक है। तो ये एक वर्ड यूज किया to the, to the name of preceding element in the same group. उनने क्या किया कि जैसे एल्यूमिनियम के बाद का एलिमेंट ढूंढना है तो उसको उनने नाम दे दिया एक एल्यूमिनियम। इसका मतलब यह है कि वो एलिमेंट जिसके ऊपर एल्यूमिनियम हो, एक सिलिकॉन, एक बोरॉन, ये क्या थे? तो जैसे जिस एलिमेंट के बाद का एलिमेंट हमें नहीं पता, समझ लो ये एल्यूमिनियम है, इसके बाद का मिसिंग है, तो मैं इस एलिमेंट को नाम दे दूंगा एक एल्यूमिनियम, मतलब ऐसा एलिमेंट जिसके ऊपर एल्यूमिनियम है, क्योंकि एक का मतलब होता है वन। तो जहां एल्यूमिनियम पहले हो उसके बाद जो एलिमेंट हो उसका नाम रख दिया एक एल्यूमिनियम। ये मैंने एग्जाम्पल दिया। तो वहां पे मेंडलीव ने एक संस्कृत का वर्ड यूज किया एक, for mentioning that. Next, for instance scandium, gallium and germanium, तीन एलिमेंट्स का नाम दिया है, scandium, gallium and germanium, discovered later have properties similar to एक बोरॉन, एक एल्यूमिनियम एंड एक सिलिकॉन। तो मतलब एक बोरॉन की प्रॉपर्टी स्कैंडियम से मैच हो रही है, एक एल्यूमिनियम की गैलियम से और एक सिलिकॉन की जर्मेनियम से। ये बाद में, बाद में डिस्कवर हुए हैं, बट मेंडलीव ने इनके नाम पहले ही रख दिए थे कि एक बोरॉन के बाद वाला, एक एल्यूमिनियम के बाद वाला और एक सिलिकॉन के बाद वाला। ये एलिमेंट्स ऑलरेडी, अ, मेंडलीव ने प्रेडिक्ट कर दिए थे और कहा था ये आएंगे इन फ्यूचर, और बाद में वो आ गए स्कैंडियम, गैलियम और जर्मेनियम। और उनने तो इतनी खास चीज करी कि प्रॉपर्टीज भी पहले से प्रेडिक्ट कर दी। बहुत अच्छी चीज की उनने प्रॉपर्टी भी पहले से प्रेडिक्ट कर दी। मतलब मेंडलीव में दिमाग तो बहुत था। आगे देखते हैं।
अब ये वो देखिए, उनका प्रेडिक्शन देखिए, कितना शानदार प्रेडिक्शन किया था उनने। प्रॉपर्टीज ऑफ एक एल्यूमिनियम, एक एल्यूमिनियम उसका नाम रखा गया था, बाद में वो गैलियम बना। गैलियम एलिमेंट होता है ना, अपने मेटल्स एंड नॉन मेटल्स में पड़ा हुआ है, जिसे हाथ में रखो तो पिघल जाता है, उसका मेल्टिंग पॉइंट बहुत लो होता है इस मेटल का, गैलियम का। अब देखिए <clears throat> जो मेंडलीव ने जिसको <clears throat> कंफर्म किया था, मतलब मेंडलीव ने जिन्हें प्रेडिक्ट किया था वो क्या था, एक एल्यूमिनियम। उनने सोचा इसका मास होगा 68, उसका मास निकल के आया 69.7, वेरी क्लोज। फिर उनने बोला इसका जो फॉर्मूला होगा ऑक्साइड का वो होगा E two O three, actual में फॉर्मूला बना G A two O three. देखिए 2233, बिल्कुल सही। अब वो ई तो उनको एलिमेंट नहीं पता था ना कि वो गैलियम है, इसलिए उनने ई से नाम शुरू कर दिया। बाद में ई सी एल थ्री, देखिए जी ए सी एल थ्री, बहुत अच्छा प्रेडिक्शन किया है, बहुत अच्छा। सो, इसकी तो दाद देनी चाहिए मेंडलीफ को कि शानदार प्रेडिक्शन और बहुत अच्छी प्रॉपर्टीज उनने अपने इसके अचीवमेंट्स दिए मॉडर्न अपने mendeleevs periodic table के। आगे कुछ इसके अचीवमेंट्स अभी भी हैं, तो यहां पे हम सबसे पहले आज हमारे Periodic Classification of Elements का पार्ट वन कंप्लीट करते हैं और यहीं पे ये अचीवमेंट्स की जो एक लाइन है हमने यहीं पे रोक दी है उसको। अभी और थोड़े से अचीवमेंट्स देखेंगे कि और अच्छा काम उनने क्या किया है। तो मेंडलीफ के लिए थोड़ा सा सस्पेंस बना के रखें, क्योंकि अभी इनकी गलतियां भी हम पकड़ेंगे कि इनने कहां कहां पे गलतियां करी और उन गलतियों को कैसे सुधारा गया है मॉडर्न पीरियोडिक टेबल में, और मॉडर्न पीरियोडिक टेबल किसने दी है, किस तरीके से डिजाइन की गई है, और मेंडलीफ से कौन सा आइडिया मॉडर्न पीरियोडिक टेबल बनाने के लिए चुराया गया था। तो काम मेंडलीफ का है, मेहनत उनकी है, मगर उसके आधार पे मॉडर्न पीरियोडिक टेबल को इतना अच्छा स्ट्रक्चर दिया गया है। ये सारी चीजें पार्ट टू में देखी जाएंगी, जो कि बहुत जल्दी आपके लिए आ रहा है। तो चलिए कुछ चीजें मैं आपको बहुत इंपॉर्टेंट बता दूं कि अगर आपको अपनी पढ़ाई में कोई बीच में डिस्टर्बेंस इस तरीके से हो रहा है कि यूट्यूब पे बाय चांस वीडियोस नहीं मिल रहे हैं, तो आप www.magnetbrains.com पे आइए। ये Magnet Brains की ऑफिशियल वेबसाइट है, एंटर क्लिक कीजिए, आपको इस तरीके की स्क्रीन ओपन हो जाएगी। अब यहां पे देखिए CBSE English medium, NTSE olympiad, CBSE state board Hindi medium, सारी चीजें मेंशन्ड है। जो पढ़ना है उस पर क्लिक कीजिए और अपनी पढ़ाई चलते रहने दीजिए। आप, आप वैसे यहां पे चाहें तो सर्च भी कर सकते हैं कोर्स को, जैसे फॉर एग्जांपल हमें एग्जाम्पलर पढ़ना है तो हम जैसे एग्जाम्पलर डाल के कोर्स को सर्च करेंगे, यहां पे पूरी डिटेल्स आ जाएंगी, सारे एग्जाम्पलर्स आपको यहां पे ट्वेल्थ, इलेवेंथ, टेंथ सारे सब्जेक्ट्स के मिल जाएंगे। देखिए यहां पे Chemistry का टेंथ का दिया हुआ है, इस पे क्लिक करें। अगर आपको जैसे Chemistry का वीडियो देखना है तो Chemistry का वीडियो देखने के लिए आप इस पे क्लिक कीजिए। यहां पे वॉच now पे जैसे ही उस पे आप क्लिक करेंगे इस तरीके का एक इंटरफेस आपके सामने खुलेगा। यहां उनने कोर्स की सारी डिटेल्स दी हुई है और यहां पे मेरा फोटो लगा हुआ है जो ये बता रहा है कि Chemistry class 10th का एग्जाम्पलर हम यहां पे कवर कर रहे हैं। अब यहां पे देखिए सिलेबस ओवरव्यू एक लेक्चर और chapter 4 carbon and its compounds for example के तौर पे यहां डाला गया है कि एग्जांपल के तौर पे हमने कार्बन एंड इट्स कंपाउंड्स डाला है कि फॉर एग्जांपल उसके दो लेक्चर डाले हैं। आप इस पे क्लिक कीजिए, नीचे लिस्ट खुल जाएगी। लिस्ट में आपको जो वीडियो देखना है, जितनी बार देखना है आप उतनी बार 100% फ्री में देख सकते हैं।
आगे हमें ये वीडियो देखना था, हमने क्लिक कर दिया और अपना वीडियो सिलेक्ट कर लिया। जैसे ही आप वीडियो को सिलेक्ट करेंगे इस तरीके से स्क्रीन पे मैं यहां पे आ जाऊंगा आपका और लेक्चर देना शुरू कर दूंगा। यहां पे आप अपना पढ़ाई कर सकते हैं, लेक्चर सुन सकते हैं और अपने कंसेप्ट्स क्लियर कर सकते हैं। बहुत ही खास बात, Magnet Brains हिंदी, बिल्कुल सही, Magnet Brains हिंदी मीडियम के लिए जिन लोगों की स्ट्रेंथ है हिंदी, जिन्हें समझ बहुत अच्छे से आता है हिंदी, और अगर आप भी कोई चीज या कोई कंसेप्ट हिंदी में बहुत अच्छे से समझते हैं तो आप Magnet Brains हिंदी को सब्सक्राइब करें, इसे शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, उन दोस्तों के साथ जिन्हें आपको लगता है इसकी जरूरत होगी। सो Magnet Brains हिंदी आपके लिए प्रेजेंट किया गया है। Magnet Brains आपको किंडरगार्टन से लेकर ट्वेल्थ क्लास तक, एनसीईआरटी सीबीएसई क्लास किंडरगार्टन से लेकर ट्वेल्थ तक, even state boards, NTSC, olympiad, ये सारी चीजें 100% फ्री में अवेलेबल करा रहा है, बिल्कुल सही 100% फ्री, वो भी क्वालिटी टीचर्स और क्वालिटी कंटेंट के साथ। Magnet Brains पे अगर आपको कोई वीडियो देखना है या आप दो तीन वीडियो देख चुके हैं, उसके लिए भी आपको, उसके बाद भी आपको कोई भी सब्सक्रिप्शन नहीं लेना पड़ता, कोई भी पैसा या कोई भी फीस आपको जमा नहीं करनी पड़ती है। Magnet Brains आपको सब कुछ प्रोवाइड करता है बिल्कुल 100% फ्री। सो आप वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इसे शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, so that together we can improve the quality of education. Happy learning to all of you. Thank you.